नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में एक नाम जो सबसे ज्यादा चर्चा में था वो था मुख्तार अंसारी का। और मुख्तार अंसारी जो हैं वो मऊ सीट से चुनाव लड़ते आए, लेकिन जेल में होने की वजह से इस बार उनके बेटे जो हैं वहां पर Abbas Ansari मैदान में थे। उनकी हालत क्या है, दोपहर होने को है और क्या चल रहा है, बीजेपी से उनका सीधा मुकाबला और जो फिलहाल के जो एक तरीके से कहें कि जो रुझान है उसमें जो मार्जिन है जो जीत और हार का वो जो है कम होता हुआ नजर आ रहा है। बड़ी बात यह है कि शुरुआत में जो है Abbas Ansari जो हैं वो करीब करीब तीन हजार वोट से पीछे चल रहे थे, लेकिन जो अभी इस वीडियो के को लेकर जब हम हाजिर हुए हैं, अगर उस वक्त की बात करें तो करीब करीब एक हजार वोट का अंतर हो गया है जब बीजेपी के प्रत्याशी वहां से आगे चल रहे हैं। बता दें कि मऊ सीट पर जेल में बंद बाहुबली मुख्तार अंसारी की बेटी Abbas Ansari जो हैं वो चुनावी मैदान में हैं। मऊ सदर विधानसभा सीट पर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। इस सीट पर जेल में बंद बाहुबली मुख्तार अंसारी की बेटी Abbas Ansari मैदान में है। सुबह आठ बजे से इस सीट पर वोटों की गिनती जो है वो जारी है। अब्बास सपा गठबंधन के तहत सुभाषपा से टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। ग्यारह बजे का जो हाल है उसके हिसाब से मऊ सदर विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी अशोक सिंह आगे चल रहे हैं। दूसरे स्थान पर सुभाषपा के Abbas Ansari हैं। भाजपा उम्मीदवार नौ सौ पचपन वोटों से आगे हैं, जबकि अगर शुरुआत करें, करें सुबह की तो इस सीट पर जो है बीजेपी को एक बड़ी बढ़त मिलती नजर आ रही थी, लेकिन बाद में मार्जिन कम होता जा रहा है। वोट प्रतिशत की बात करें तो मऊ सदर विधानसभा में इस बार संतावन दशमलव नौ एक फीसदी मतदान हुआ था। यहां पर सातवें और आखिरी चरण के तहत वोटिंग हुई थी। मऊ सदर सीट से जेल में बंद मुख्तार अंसारी मौजूदा विधायक है। उन्होंने साल दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में सुभाषपा के महेंद्र राजभर को दस हजार से कम मतों से हराया था। और बता दें कि मुख्तार अंसारी मऊ सीट से लगातार चार बार से विधायक है, लेकिन इस बार उनकी जगह उनके बेटे Abbas Ansari उतरे हैं। Abbas Ansari इनके पहले दो हज़ार सत्रह में घोसी विधानसभा सीट से बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। तो खबर यह है कि Abbas Ansari बड़ा नाम है, मुख्तार अंसारी के बेटे हैं। उनके मुख्तार अंसारी चार बार तक मऊ सीट से जो है वो विधायक रह चुके हैं और इस बार क्योंकि जेल में बंद है, लिहाजा उनके बेटे उनके जो उनकी जो पैतृक सीट कहें कि उस सीट से चुनाव लड़ते हुए चुनावी मैदान में थे। वहां पर कई तरीके से माहौल बनाने की कोशिश की। ये तक कहा कि जब वो जीत करके आएंगे, यानी कि जब समाजवादी पार्टी की अगुवाई वाली सरकार बनेगी, तब छह महीनों तक अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं होंगे और सब एक एक अधिकारी से हिसाब लिया जाएगा, चाहे वो पुलिस वाले हों या फिर प्रशासनिक अधिकारी, उन सब पर सवाल लगातार वो खड़े करते रहे हैं, उनकी कार्यशैली को लेकर सवाल खड़े करते रहे। और कई मंच पर वो अपने पिता के साथ जिस तरीके से उनको जेल में डाला गया उसको लेकर के वो भावुक भी हुए, इमोशनल कार्ड खेलने की भी कोशिश की। और शुरुआत की बात करें तो लगातार बीजेपी जो है उस सीट पर बढ़त बनाई हुई है। और बड़ी बात यह है कि यहां पर मुख्तार अंसारी की प्रतिष्ठा भी दांव पर है, क्योंकि लगातार योगी आदित्यनाथ जिन बाहुबलियों के खिलाफ बुलडोजर चलाने की बात कहते आए हैं उसमें से ये नाम बहुत ज्यादा चर्चा में है उत्तर प्रदेश के अंदर में। और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनने के बाद से ही जिस तरीके से एक्शन लिया गया उस पूरे इलाके में, उसके बाद से लगातार ये माना जा रहा है कि इस सीट पर करीब करीब जो है 20 साल बाद बीजेपी जो है अप, अपनी तरफ से अपने कब्जे में अपने पाले में सीट को ला सकती है। उसके पहले बसपा के पास सीट थी। तो बड़ी बात यह है कि मऊ सीट जो आ, आ, कहें कि बाहुबली आ, सीट के तौर पर देखी जा रही है, उस सीट पर मुख्तार अंसारी के जो बेटे हैं Abbas Ansari, वो पीछे चल रहे हैं। जैसे ही अपडेट होगी इस पूरी सीट पर क्या चल रहा है, लेकिन तुरंत हाजिर होंगे। देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।